अज़ पुना NKS Learning Campus में आप लोगों का हरदिक स्वागत है और मैंने बताया था कि मुगलवन्स का पतन यानि मुगलवन्स का जहां से पतन होता है वहीं से हमारा आधुनिक भारत चालू होता है यानि कि आधुनिक भारत का इत्यास मारण इत्यास मेरा सुरूआत होती है और कैसे इसको पढ़ा जाए कहां से कितने कोशन आते हैं यह भी हम बताएंगे क्योंकि इसके हमने देखा है कि विगत वर्स में यहां से जरू कोशन आ रहे हैं और यहीं से मुझे चालू करना है तो आज मैं इसको विद्वत पूरा समाप्त करेंगे आप मेरे साथ जुड़े रही है जो को यह बहुत आसान है बहुत कठिद नहीं है बस इसमें डेटर को थोड़ी से लेकर कन्फूजन होती है वो भी मैं अभी क्लियर करवा देंगे जैसे कि कहा जाता है कि मुगल वंस का जब पतन हुआ तो इसमें मुगल वंस का एक राजा करने पहुचा और का जाता है कि वहीं उसकी कब्र आउन शा एक बेट था अक्बर थ abajo τη आउसी का ऑप तीछा करते वह जब ढ़ारत पहुचता है तो आहमद नगर में उसकी 1707 में रत हो जाती है का जाता है कि 1707 में एहमद नगर में जब रत हुई तो उसको वही खुलाबाद के पास उसको दफन किया गया था तो यह चीज याद रखना और और यह पहला एसा मुगलवास है था जो अपनी वसीयत लिखकर मरा था इसने अपने बेटू के इस बज़े लिखे मरा क्योंकि यह जान रहा था कि मेरे बेटे वह सकता है मरने के बाद सत्ता के लोग के लोग जगडा करें तो इसके बेटे कितने थे तीन बेटे थे और इंग जेब कितने बेटे थे तो तीन बेटे थे यह चीज याद रखना जो और इंग जेब हैं और इंग जेब जो थे औरेंग जेब के और तीनों बेटों में युद्ध निशित था बलुबसियत लिख गए लेकिन युद्ध निशित हो गया अब युद्ध जब होता है तो कहा जाता है इसमें जो सबसे बड़ा बेटा था मुझ्जम याद रखना ये मुझ्जम जो था ये और जो कामबक्स था कामबक्स यह भी युद्ध चाह रहे थे तो वह यह मुझ्जम ने आजम को किस युद्ध में मारा तो यह एक बार कोशन पूछा गया तो अठारा जून याद रखना अठारा जून 1707 में एक जाजो नामक युद्ध तो जाजो एक इस्तान था यह कहा जाजो नामकिस्तान है यहीं पर युद्धो आता है और कहा जाता है कि मुझ्जम ने आजम को मार दिया अगर यह देखा जाए तो वास्तों में मुझ्जम की अपेच्छा आजम के पास सेना अधिक सक्साली थी लेकिन रणीत जो अच्छी थी वह मुझ्जम के थी मौज़म ने क्या किया कि ये वहां से चलता है लाहार में आ के ये लाहर से आता है फिर ये लाहर से आते हुए और इसे आगराक पास पोस्ता है और जो आजम था ये उस समय अहमतनगर में था इसने अपना वहां राजबशेक करा लिया और राजबशेक इसने करा के और इसने अपने सिक्के डलवाए और अपनी उपादियां धारन करके और कहा कि तो सब जागीरे भी इसने बाट दी अब इसके साथ हुआ ये कि वहां से जब चलता है जब ये लाहोर से चला है और ये अहमतनगर से चला है दोनों आके आगराक पास पहुंसते हैं और जाजो नामक जगे पर युद्ध होता है अब इसका साथ जो आजम का था इसका साथ निजाम उल्मुल्क दे रहा था कौन दे रहा था निजाम उल्मुल्क दे तो फड़ रहते लेकिन इसके बाद भी ये युद्ध इसके पच्श में नहीं रहा करण यह रहा कि जब युद्ध छिड़ा उब इन पराजित होने लगा इस बेटा जो था आजम का वैदार बक्ष और यह युद्ध सुलवात होते ही ये मारा गया जब ये मारा जाता है तो युद्ध जो था वो किसके पच्छ में चला गया मुझ्जम के पच्छ में चला गया और निजाम मुल्क ने कहा था कि अब आप ऐसा करो यहां से निकल जाओ और अपनी सक्ति बढ़ा कर पुना युद्ध म तो उसने का कि मुझे सलाय देने की जरूरत नहीं अगर तुम्हे जाना है तो चले जाओ जब यह का तो दीरत से वो भी निकल गया उसके साथ और जितने थे वो भी लोग निकल गया अब दीरे दीरे यह अकेले पड़ गया और यह दोता है और कहा जाता है कि साम का समय था काहत यह सब क्या हो गया मेरा भाइ उस से जुदा हो गया जाने कि इतना उदारवादी भी था चन्न कि ताबूत में उन भाइय का और उसके नों बेटे भी मारी जाते दोनोंका सवहों को रखकर और यह कहां दफन किया जाते हैं डिली में अगरा से दिली सावल trajectory घ्लमले ज पुदारवादी था और इसने ये कहा था कि मैं तो नहीं चाह रहा था युद्ध लेकिन मेरे भाई ने जवजस्ति युद्ध करने मजबूर कर दिया था और कहा जाता है कि एक बार एक statement था एक संद का उनने ये कहा था कि एक समराज में एक राज में दो बासा नहीं रह सकते हैं जिस तरह के एक चाजर में दस संत तो रह सकते हैं लेकिन एक राज में दो बासा नहीं रह सकते हैं यह statement यही आजम का था और यह भी कहा जाता है कि आजम के कहने पर साहू यानि कि देखो एक चीज़ याद रखना निजामुलक ने कहा था तो साहू को इसने कैद से छोड़ दिया था जब साहू को कैद से छोड़ा तो ताराबाई और साहू के बीच युद्ध भी हुआ था तो वो भी चीज़ याद रखना इसके बाद कामबक्स कामबक्स को भी इसने यानि कि 1709 में देखा जाये तो कामबक्स को भी हरा कर मार दिया ऐदराबाद के पास ये कामबक्स के बीच युद्ध होता है और कामबक्स भी मारा जाता है यानि कि अगर देखा जाये यही जो मुझ्जम था मुझ्जब ने अपने दो भाईयों को मार कर और किस नाम से बैठा था बाददूर सा जाद रखना बाददूर सा के नाम से बैठता इसकी एक उपाद ओर थी सा आलम थी कौन सी उपाद थी सा आलम सा आलम प्रथम था यह ठीक है तो सा आलम प्रथम के नाम से 1707 मगद्धी परबाड़ता है और कब तक ये सासन करता है 1712 तक ये सासन करता है और कहा जाता है कि बहदूर सा जो प्रिथम था इसने गुर्गोविन सिंग को 5000 का मनसब दिया था कितने एक मनसब दिया था 5000 का दासवर मनसब दिया था और सिकों से जो चले आ रहे थे इतने लंबे समय इर्षा चली आ रहे थे जाने कि सिक जांगीर के समय संबंध खराब हुए थे और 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 जेव ने तो पुर्गोविन सिंग के दो बेटों को मरवा दिया था युद्ध म और बाहदुर साने उनको 5000 का मनसब भी दिया तो 5000 का मनसब दिया था जासवर इनको दिया गया था एक चीज़ और रखना कि यह जब गुर्गोविन सिंग के सम्बंद अच्छे होते हैं लेकिन गुर्गोविन सिंग की जम्रत तो हो जाती है इसके बाद उनका जो सेना पत्था बंदा बादूर तो बंदा बादूर ने इनके खिलाब बगावत कर देती बादूर साह के खिलाब तो लौगड के किले पर वो एक बार हार जाता और वो कब्जा कर लेते हैं और वो व 12 में पुना लोगड के किले पे कबजा कर लेता है और लोगड के किला जो था अंबाला की पास है और इसको किस ने बनवाया था गुरगोविन सिंग ने बनवाया था उसको पुना वो कबजा कर लेता है और कहा जाता बंदा बहदूर जो था इसने सिक धर्म की पुना यानि अपना की तो यह चीज याद रखना ठीक है कि दनकीस्त अपना की ठीक है तो यह चीज याद रखना और अंगला देखो इसके बाद की एक चीज और याद रखना कि मौमबशा की बाद कौन बढ़ता है यानि कि पूछा गया कि मौमबशा था नभी आपाहं है जब यह मौगत साहां यह मुझम बादूर सां यह जो था याद रखना इसके कोषेट नहीं पर बना नोग बहुत गलत पिये थे बादूर साह कि पादूर साप प्रथम जो था इसकी कब्र कहां है तो याद रखना कि औरंग जीव यानि एक कि फिल्दावाद में किया था खुल्दा वाद में इस तो खुल्दावाद यानि के आहमत नगर में इसकी भी कब्र है यह चीज याद रखना एक और यह ता है कि मुछा बादूर साल और ने ज़जिया कर समआप्ट कर दिया था उड़ता नहीं लेकिन कुछ समय में अपने शासन काल समआप्ट रखी जजिया कर नहीं लगेंगा ऐसा कि यह चीज याद रखना इसके बाद भी है आप इसके बाद बैठता है जहाँदार सांद। दोखो याद रखना जाहंदार सभाता अब जाहंदार की मिशह में देखो क्या क्या कॉशन बनते हैं जाहं ऑफरी चीज क्यार करना बाद दूरसा और श्थम जब था इसकी चार बेटे थे कौण कौण था जहांदार था जहांदार साथ और इसके बाद कौन था जहांदार साथ रफी उस्सान था अजीब उस्सान था जहान सान था, जहान सान था, यह चार वेटे थे, यह का जाता है कि जहांदार साँ ने अपने तीन भायों को मार कर सत्ता प्राप्ट की थी, यानि कि जहांदार साहा ने तीन भाईयों को मार कर सत्ता प्राप्ट के थी जहांदार जो है जहांदार साहा ने अपने तीन भाईयों को मार कर और कब सत्ता प्राप्ट के थी 1712 से 13 वर्स अब 1712 से 13 अब ये कहा जाता है कि मात्र एक वर्स शासन किया तो इसने मात्र एक बार तो एक बार शासन इसने मात्र एक वर्स किया एक लाल कुवारी नाम की वेश्या थी लाल कुवारी नाम की एक वेश्या थी तो उसी से ये प्रेम में इतना मगन रहता था मनवसी में लगा रहता था और ये कहा जाता है कि इसे राज जाज की कोई चिंता नहीं थी कि राज में क्या हो रहा क्या नहीं हो रहा और इसने इसी के समय तो आयते राजपूत राजा वो कौन था? एक था जैसिंग यह भी याद रखना और एक थे अजीस सिंग अजीस सिंग याद रखना कि जो जैसिंग था जैसिंग को मिर्जा राजा की उपात दी गई थी है यह एक यह कोस्चन काहिबार पूँछा है और मालवा कायशने क्या बना दिया था सूवेदर बना दिया था मालवा का सूवेदर बना और आजीस सिंग के मैं तो यह कहां के सा सकते तो यह महरवाड के थे ये मारवाल के थे और ये अमेर के थे ये याद रखना ये अमेर के थे अमेर के राजा थे अब ये मारवाल का राजा था और इसको महाराजा की उपाद दी थी किसकी उपाद दी थी महाराजा की उपाद दी थी और गुजरात का इन्होंने सुभेदार बना दिया कहा का कोशन कई बार पूचा गया अब जहांदर्ड काई कार्व जहांदार के सा के समय निजां मुल्क निजां diabetes पुल मुल्क पुल मुल्क तो याद रखना इसको इसने वजीर कपद दिया था कई क आश्यर कपद दूद के तो और आप देखो ध्यान देना कि अशद खान एक बार कोश्चन पूछा गया की मुगलकाल का ऐसा कौन वजीर था जो सबसे लंबे समय तक वजीर का पतधरन किया तो अशद खान था अशद खान बहुल लंबे समय तक पतधरन किया था अब एक चीज और अब यह जो जहांदार सा तो जहांदार ने यहां जागीरे देना खुब प्रारम कर दिया अब इसको निजाम और मुल्क को इसने पावर भी दे रखी थी चुकि बाप बेटा दोनों बहुत उच्छपद पर थे इसके बाद होता यह है कि लाल कुमारी अब उसके परवार के लोग आ गए उनको भी और और रफी उच्वान का बेटा जो फारुक सियर था यह फारुक सियर यह वस्लमय कहां पर था तो ब्यार याद रख़ना रूक में यह नुत बियाद अतरल फारत में यह करों से चलता है बियार यह आप दिलिक तरप आता तो यह कहा जाता है जब वहांस यह चला मार दिया तो सबसे पहले तो हाथ मिले लेता है यहादार को मारता है फरुक सीयर को मारता है हम देज़ाइस पर शd Care अपने हात मिले लेता इसमें साथ साथ-किस ने दिया था यह याद रखना साथ किस ने दिया था तो संय बंदू ने अगर संय बंदू ना ओते तरहां aboard रूल कि इना साथ दिया था अब याद रखना अब संय बंदू का ज़ीद抗पर बंदू अब एınız., colabor котором जो सेयद बंदू थे यहां पर दो थे हुशेन खां और अब्दुल्ला जब हुशेन और अब्दुल्ला यानि कि फारुक शियर की मान ने यह कहा था कि जाओ तुम्हारा पहला काम यह है फारुक शियर से कि सेयद बंदूओं की मास मिलके आओ उनसे आशिरवाद लो और फारुक शियर नहां वही किया जब अनकी मास मिलता है तो उनकी मा यह कहती है अपने बेटे से कि जाओ इसका राजपार्ट वापस दिलाओ और इनने बच करण होँ सेयद кино की सहता से फारुक सिएर यानि कर देखा जाये सेयद बैढक से फादू की सहता से फारुक सियर तो कपारुक धना इस रिफादा गया अब फारुक सियर बैठता है कि ये धालू पारुक शयर 1712 से 19 तक यह भारुक शियर जब बैठा गद्धी पर तो यह कहा जाता है गद्धी पर बैठते ही इसने अब्दुल्ला बंदू जो अब्दुल्ला यानि कि सेयद बंदू अब्दुल्ला को और हुसेन को उच्पत दिये यानि कि अब्दुल्ला को जो है मीर बक्षी और उसको जो है वजिक पद दिया अब यह दोनों पद पा जाते हैं और बहुत सक्साली हो जाते हैं कहा जाता है कि इन्हें किंग मेकर के नाम से जाना जाता है किस नाम से जाना जाता है तो किंग मेकर के नाम से जाना जाता है तो किंग मेकर के नाम से जाने आते हैं तो किंग मेकर के नाम से फारुक शियर के समय याद रखना यहां पर जड़ा देखो यह कि फारुक शियर है जो यह यह किस इसे कि समय किंग मेकर के नाम से अब्दुल्ला और हुसेन अब्दुल्ला हुसेन किंग मेकर के नाम से जाने आते ह तो इन्हें मारने के लिए प्लान बना दिया जब प्लान बनाता है तो इसको मालूम हो जाता है सडेयंद का और जब सडेयंद का मालूम होता है तो यह हुसेन एक बार यह गद्धी पर बैठा था पीछे से गला दबाकर इसकी अत्या कर दे और यह कहा जाता पाइली वारा ऐसा हुआ जब एक बजीर के दोआरा इसी बास साथ की अत्या होती है तो यह चीज याद रखना अब इसी समय जो महाराजा थे अजीज सिंग ने अपनी बेटी का विवा किसके साथ किया था तो यह भी याद रखना महाराजा जो अजीज सिंग थे उन्हों ने अपनी बेटी का विवा फारुक्षियर से किया था किससे किया था तो फारुक्षियर से अब इनको उच्पद भी मिल गए थे ठीक है तो यह चीज याद रखना और फारुक्षियर के विशर में यह कहा जाता है कि इसने जो है बंदा बाहदूर को लौगर के किले पे यह ज रखना हो फारुक्षियर के बाद में मृत किसका क्या कर रहा है क्योंकि हुसेन को मारने के लिए सड़ेंत रचा तो हुसेन नहीं इसको मार दिया तो यह चीज याद रखना इसके बाद रफी उद्दददद एक और ससक बाड़ता है रफी उद्दरजाद दिखो एक चीज याद रखना रफी उद्दरजाद यानि कि 28 फरवरी चार जून 1719 तक बाड़ता है यानि कहा जाए कि सबसे कम समय तक सासन करने वाला कौन था तो याद रखना रफियुद दर्जात था सबसे कम समय तक सासन किया था मात्र 6 मैना तक सासन किया था फिर इसके बाद रफियव उद दर्जात ये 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 इसे कम समय तक बैटा तो ये दौला बैटा था टिक एक क्वेशन और यह पूछता है कि जैसे कि रफी और दर्जाज जो था इसकी मृत कैसे हुई तो पेचिस के द्वारा हुई थी ठीक है पेचिस के द्वारा हुई थी और जो यह रफी दौला था इसकी कैसे मृत हुई थी तो टीवी के द्वारा हुई थी जानी कि टीवी हो या इसको इस वजेसे यह मर गया और इसको किस नाम से जाना जाता है एक चीज और रहाद रखना कर जाजान दूती के नाम से भी जाना जाता है इसके बाध मुअम्बस सा को रोशन अक्तर के नाम से जानते हैं यह 1719 से कब तक 1748 तक बैठता है मुवम्मद साह की विशे में यह कहा गया हूं मुवम्मद साह जिस समय गद्धी पर बैठा तो उस समय अब्दुल्ला और स्यद बंधूं का पतन हो गया पतन कैसी क्योंकि इसने ये कहा था इव इन दोनों को समाप्थ कर दिया जाए तो एक मुमबध हादी थे उसने इसको मारा था किसको हुषैन को, जब हुषैन मार दिया जाता है तो आबदुल्ला बन्ला लेने के लिए जाता है, गुस् Delhi में भी पकड़ा जाता वो भी मार दिया जाता, तो दोनों नीयों का पतन किसके समय होता है, तो मुहम्ब साह के समय होता तो अब एक चीज और याद रखना कि मुहम साह कि समय अर्थ व्योस्ता इतनी और एक चीज और याद रखना इससे जो मुहमद साह था इसे रंगीला के नाम से जाना जाता है तो रंगीला के नाम से तो को एक चीज और जान लेना कि उपर से तो चार क्रम पूछा जाता है जिसे बादूर साह के पूछा जाए तो साह बेखबर के नाम लगा के आना और एमस साह के जहांदार साह कि समय पूछा जाए तो जहांदा को लंपटमूर का जाता है और अगर फारुक शियर के बात की जाए तो फारुक शियर के कई बार पूछ यह तो रंगीला के नाम से यह किस नाम से जाना जाता था तो रंगीला के नाम से जाना जाता था यह गड़ित कायर के नाम से जाना जाता था ठीक है यह याद रखना और यह लंपटमूर के नाम से लंपटमूर के नाम से और यह सा बेखवर के नाम से काहा बेखवर के नाम से अब ये सा बेखवर यानि कि अगर ये किसने कहा था सा बेखवर है तो खाफी खाने कहा था जिनने मुथकव उल्लवाब पुस्तक लिखे थी ठीक है तो ये चीज़ आज रखना मुगलों की ऐसी अर्थ व्यस्ता चर्मराई का जाता है कि इस समय वहांग दर्बार के बरतन तक किर्मी रखने पड़े बेचने पड़े करण यह है कि व्यतन देने के लिए पैसा नहीं बचा था और इसकी मां जो थी वह अपने हाथ में सत्ता ले ले थी तो यह भी एक बेका समय हुआ धा है आमसा को लगा क्या है ना अमसा अबदालिक तो को कैसे नकालेंगे आःमसा यानि कि आःमसा अबदालिक कांभिवा इसके बाद आलमगीर आलमगीर अलमगीर 1754 से और ठामन तक बैठे हैं तो आलमगीर यह बैठते हैं इनका भी कोई बहुत रोल नहीं रहा कुछ समय तक बैठे हैं लेकिन इनका भी कोई खास रोल नहीं इनके वजीर नहीं कादिर था उसने इस तो यानिक हत्या करवा दे फिर साजात तिर्ति तो नाम मात की अभी बैठे इनका भी कोई खास रोल नहीं रहता है अब इसके बाद जो मुख है अभी वो बताएं आपको अब इसके बाद क्या पर याद रखना साजांत किर्टी साजांत किर्टी के बाद अगर सा आलम सालम बैठता है दुती अब सालम की बिसे में ये कहा जाता है कि इसी के समय यानि सालम दुती के समय यहां पर मुगलों ने पूर्टा अधिकार कर लिया था अब यहां पर ये नाम मात के राजा रह गया और कहा जाता है कि ये काफी समय तक इलावाद में आया इलावाद में ये रहता है सालम दुती काफी समय तक इलावाद में रहा और इलावाद से फिर ये पहुंचता है दिल्ली इलावाद से जब दिल्ली पहुंचता है तो ये किसके द्वारा बैठाला जाता है माराठों के द्वारा ये गद्दी पर बैठाला जाता है लेकिन ना साल थी उन पर कबजा कर लिया दूसरी चीज यह पेंसन भोगी भी बन गया था पेंसन भोगी बन गया और इमाद मुल्क ने इमाद मुल्क ने इससे अंदा करवादियत को समय बात मारा जाता है इसके बाद बैठता है अगबर दूती आप देखो अगबर दूती जब यह अगबर दूती बैठता है तो यह का जाता है कि अगबर जब दूती बैठा तो इसी के समय प्यानि कि यह स्थित हो गए कि पेंशन भोगी था और इसने का अपनी पेंशन बढ़ाने के लिए किसको बेजा प्यानि कि इस सम चाहूं राय को कहाँ बेजा था? ब्रेटेन बेजा था जगही कौह पर बन गई, यह कब जाते हैं? 1832 में इनकी यही पर दो जाती, यानि कि सिटमबर 1832 में इनकी जंबरत हो जाती है लेकिन उसके पहले उन्होंने उनकी पेंसेज बढ़वा दी ठी अकबर दुती के पैंसेज ह recommendations बढ़वा दी बढ़वा यानि के पैंसन भोगी बन कर रहे गए किसके अंग्रेजों के इसके बाद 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 दूर सा दूती बाद दूती इसे जफर के नाम से जानते हैं प्रिक के आधिते हैं 8-8वा से 880 सत्तामन तक याद कि बैठता है और यह एक चीज याद रखना जो पूरा कभिया है । यह याद के याद रखना कि अठारा सो सत्तामन की करांती किसके वहती समय श्तामन की क्रांती तुब छाय ते एक निश्वी की माई को इनने मेरट में यहां से जब करांती तो यह कहा जाता है कि यह बाददूर सा जो दुती था यह माई को मगवरेक पास छुपा था और जब इसको सूचना इलाई बक्स जीनत माईल देती हैं अड्सन को वह ओग जुवस्टिए न अंग्रेजों की तो वहां से भाग कर आगरे खिला पर क्लas włdo पकड़ा जाता है नने Prague पकड़ा जाता है और इसको कांवी डिया घा रंगून जाता है तो यहीं बाददूर सा जपर जो कहता है तुटी कि बादुर इतना बद नसीब है कि उसे दो गज जमीन भी नसीब नहीं हुई जीनत मैल ने भलो अंग्रेजों के साथ दिया हो लेकिन बाद में जीनत मैल के साथ भी वही हुआ कि उसको भी पकड़ के क्रामेज दिया गया तो उसी के साथ भेज दिया जाता है लेकिन बाद वोनने सब दोका किया यह चीजे हुए और बाद दुर साथ जब दुती वहीं पर मरता तो इसकी कब्रती यह स्टेट्मेंट लिए तो मित्रो आज यह था मुगल वंस का पतन अब इससे जैसे कोशन बन रहे हैं यह हम अंगले यानि टापिक में चलेंगे तो यह पूरे पेपर हम साल्व करवाएंगे ठीक है कैसे कोशन बन रहे हैं विगत वर्स में और कैसे आने की संभावना है यह हम आपको बहुत जल्दी अंगले वीडियो में हम पुना आप से मिलेंगे और पेपर के साथ मिलेंगे पेपर में जैसे भी कोशन चाया हो आईयस में हो चाया समिच्छा अधिकारी हो या अधर एक्जाम जो भी कोशन आयों को बिद्वत हल कराया जाएगा और उसके लिए एक टेस्ट सीरीज भी वे मिलते हैं अंगले वीडियो में